मादर चोद या छोरी चोद हराम को लाई टिकवा के है यू छोरी चोद तो तेरा है ही ना। मेरा लड़का मेरे पीछे ले मो नो पता नहीं मेरा लड़का आ रहा पीछे ले। मैं जब वसु पूछ रही थी मुश्ताक के होन वो मिल गो, मैं घरे भी ना पहुंची। वन यार नुक छोरी चोद या तो हराम को लाई टिकवा के। मैंने अपनो बच्चा नौ महीना को दियो हो अपने हुन अपने पीहर में कर रखो, मेरे टोटा ना भाग घरो। अब
यहाँ गाड़ी खड़ी हमारे और हमारे घर लाइट लगा रखी और जमीन ने हमारे घर अंजाम दिया, गरीब आदमी को ले यह हाल कर रखा हमारा, जीना हराम कर रखा हमारे लिए।
रो मत, रो मत, रो मत,
हम अपना दिल काटो, दिल काटो,
रो मत आप।
ये तेरा लड़का नहीं है तो हराम का है, तो इसको कहीं और जगह से धरवा के लाई है और ये तेरा नहीं है। जब इतने में दो पल में ही मेरा लड़का उधर पहुंच जाता है, लड़के ने उससे बोला अब के दोबारा बोल के देख क्या बोल रहा तू इतनी।
मैं कहता हूं कि हमारे गांव में आज तक कोई अमन और चैन का गांव नहीं है, क्योंकि हमारे गांव में जितने भी झगड़ा हुआ है उस दिन से आज तक इन लोगों ने ही झगड़ा किया है, सबने मिल करके सारी एफ आई आर दर्ज है। फिर उन्होंने कहा कि हमारे गांव में आज तक कोई पंचायत इलेक्शन ही नहीं हुआ। आप हालात देखिए, एक बार कैमरा घुमाइए, उधर से लेकर के इधर तक कहीं भी हमारे गांव में कोई काम नहीं हुआ था। पंचायत इलेक्शन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि चौधरी खुर्शीद अहमद का गांव है, इसलिए नहीं हुआ, क्योंकि हमारा गांव कोई इलेक्शन के कोई रुचि नहीं लेता और वो ही रहेंगे, आज तक हैं और रहेंगे। बस ये बात है जी, इसमें कोई, ये लड़का तो पढ़ता है यासीन में।
ऐसे होयो हो, मैं घर पे थी और जब ये मेरे छोरा नौ बजे आयो, सी एस सी काम करे हूँ रायपुर में, और हूँ सो आए नौ बजे तो मेरा लड़का रोटी खाई, रोटी खा के मैं हम दोनों लड़ मेरा लड़का मैं एक कमरे में, मैं अपने लड़का पे वो अपने काम कर रहा हूँ और काम कर रहा होता और मैं वाकई पाँच तीन लू लौट गई अपने लड़का के बराबर, जहाँ इनके चोरी हुई। चोरी हुई तो हमें कोई पता ना, अब चोरी हुई है किसी के, हमने तो कोई पता नहीं। मैं मैंने कही अपने बेटा से, मैंने बेटा तो इतकर मत जा, उनके सो आए बुलाने नुक चोरी होगी। मैंने बेटा इतकर मत जा, हमारी पहली लड़ाई चल रही है और कभी तो पे दुश्मन आई साथ दिया, मारपीट कराई जा। फिर ये हून सो आए हैं, जब इन्हें कहिए नु को जुबैर का लड़का मोई ने करिए चोरी। जब ये रातों डोले हैं हीन जाना चोरी हुई है रातों, पता ना मेरा लड़का मारन आए हैं, कहा बारह बज के पाँच मिनट पाए हैं रह जाके ये रास्ता पे कर। मैं मैं खड़ी हुई कभी मेरा लड़का मार दे, मैं अपने लड़का की इतनी एहतियाती कर रही, जाना से पंद्रह दिन पहले इनसे लड़ाई हुई ही। अब मैं अपने बच्चा है गांव बाहर निकाल कर आई, जब तक मोड़ ना आवे। अब जब दुकान पे पहुंच जावे हो, जब मेरा लड़का दुकान पे पहुँचते मैं फ़ोन करूँ मेरा बच्चा पहुँचो कि ना पहुँचो है, पहुँच गो मम्मी। इतना डर लगता है, मैं दो बच्चा भेजूँ, अब दो बच्चा भेजूँ मैं अपने गले और मैं आप जाऊँ हूँ रास्ता निकाल के, मैंने फिर नहीं को दगड़ो छोड़ दे, मैं बाखड़ में कर निकलूँ। अब मैं और मैंने कही, मैंने कि भैया तू मेरे छोरा ने कोई गलती कर दी, वाकई मो पे गलती की माफ़ी दे दे। मादर चोद या छोरी चोद हराम को लाई टिकवा के है यू छोरी चोद तो तेरा है ही ना। मेरा लड़का मेरे पीछे ले मो नो पता नहीं मेरा लड़का आ रहा पीछे ले। मैं जब वसु पूछ रही थी मुश्ताक के होन वो मिल गो, मैं घरे भी ना पहुंची। वन या नुक छोरी चोद या तो हराम को लाई टिकवा के। मैंने अपना बच्चा नौ महीना को दियो हो अपने होन अपने पीहर में कर रखो, मेरे टोटना फाक घर हो। अब होन पढ़ ले, मैंने अपने छोटी सी दुकान खुलवा रखी है सी एस सी की। अब मेरा बच्चा पढ़ाई कर लेगा कॉलेज में, नौ कॉलेज में पढ़ रहा है और वहाँ मैं थोड़ा बहुत कमा के अपनी पढ़ाई पूरी कर लेगा। मेरा आज टोटना फाको घर है तो यो थोड़े ही मेरे घर में मारा चढ़ जा, मैं बीमार थी, मैं जब भी माफ़ी मांगी थी उनसे। और जब मेरे घर में आए थे मेरे बच्चा खाटन तले बढ़ गए लाठी इनसे, और मेरे धनी घर पे नहीं है और मेरे रिश्तेदार मुझसे मिलने लाए पड़े। उन रिश्तेदारों ने खूब हाफ पाई करी पकड़ने की ना पकड़े, मेरी माँ आई पड़ी उससे उसने लाठी चलाई रंडी पेलनी कही। अब हटिया घालो गेट में कर दे के धक्कर पार ऊपर चढ़े। हम अपने बच्चा ने मुँह अपने बच्चा ना संभले, अब अपने बच्चा ने संभाल सको फिर भी हूँ सु अब भी मैं हूँ मेरा छोरा या बात को ऊपर होन कर ना निकले।
अपनी चक्की पर अनाज पीस रहा था और ये लड़का नौ बज के दस मिनट पे यहाँ से आया है और यहाँ से आने के बाद में लड़का सीधा घर में बढ़ा है। उसके बाद में फिर तेरह तारीख को आके आता है ना, फिर मैं यहाँ जब आया हूँ मैं लौट के दोबारा, हमारे यहाँ दो गाड़ी खड़ी है इस दाग में, यहाँ गाड़ी खड़ी है हमारे और हमारे घर लाइट लगा रखी और जब ने हमारे घर अंजाम दिया, गरीब आदमी को ले यह हाल कर रखा हमारा, जीना हराम कर रखा हमारे लिए।
नहीं, रो मत, रो मत, रो मत, कोई बात
अब अपने दिल काटो, दिल काटो,
रो मत आप।
DTV News चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जाहिर खान। हम आज रायसिका ग्राम पंचायत में मौजूद हैं। इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे जो इन लोगों पर, इस परिवार पर जो आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं उनमें कितनी सच्चाई है और क्या है पूरा मामला, सब कुछ जानेंगे सिलसिलेवार। सर पहले, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में जुड़ने के लिए।
हाँ।
क्या क्या मामला हुआ आपका, थोड़ा सिलसिलेवार बताइएगा, क्या हुआ आपके साथ जो घटना हुई?
हमारा लड़का जी इधर से, हमारा लड़का रास्ते से आ रहा था जी निकल के गाड़ी लेके, और वो उस पर इल्ज़ाम इन्होंने लगाया कि तेज़ी से गाड़ी लेके गया। मेरे पास जमील ने फ़ोन किया, मैं गाड़ी पे था, भाई जुबैर तेरा लड़का यहाँ से तेज़ी से गाड़ी लेके गया है और ये बात ठीक नहीं है, हमारे यहाँ बच्चे रहते हैं। मैंने भाई साहब ये बच्चे भी मेरे हैं, आपके हैं जो और मेरे हैं जो आपके हैं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं अपने लड़के को अभी धमका देता हूँ, आपके घर से कभी वो गाड़ी सामने से लेके नहीं आएगा। उन्होंने जी ठीक है। मैंने फिर घर पे फ़ोन किया, मैं अपने घरवाले को, मैंने घरवाले से बोला मैं कि लड़का गाड़ी लेके गया, नो कहाँ गया था, वो मौसा आ रहा था उसका, उसके लिए सामान खाने पीने के लिए सामान लेने के लिए गया था। फिर हमारी उधर से चाची आ रही थी निकल के, उसने बताया कि भाई गाड़ी बिल्कुल आराम से आई है निकल के, गाड़ी नहीं भगाई इस लड़के ने।
तो गाड़ी जब नहीं भगाई तो मैंने फिर वापस आजम को फ़ोन करा, मैं भाई साहब बच्चा से कोई गलती हो गई तो आप माफ़ कर देना। उसके बाद हाजी लंबड़दार को मैंने फ़ोन किया है, भाई हाजी जी ऐसे ऐसे बात होगी, थोड़ा संभाल देना, कोई बात नहीं, गलती होगी बच्चे से, नहीं आएगा आपके सामने के। नहीं जी ठीक है। फिर इसकी मम्मी जाती है जी उनसे जमील से कहने के लिए, भाई क्या गलती हो गई और कैसे हो गई, भाई उनका फ़ोन आ रहा घर से पे, गाड़ी वाड़ी दे रहा, हमें धमका रहा है लड़के को। तो यहाँ पे जब खलील के पास यहाँ पे इश्ताक का घर है, रास्ते से जाने के बाद में जब यहाँ से जमील के रास्ते में मिल जाता है, जमील से मेरी घरवाली ने बोली भाई जमील क्या गलती होगी, मेरे बच्चा से उसका फ़ोन आ रहा है, गालियाँ दे रहा हमें उसका पापा, और क्या बात है। जब जमील बोलता है ये तेरा लड़का नहीं है तो हराम का है, तो इसको, इसको कहीं और जगह से धरवा के लाई है और ये तेरा नहीं है। जब इतने में दो पल में ही मेरा लड़का उधर पहुंच जाता है, लड़के ने उससे बोला अब के दोबारा बोल के देख क्या बोल रहा तू। इतनी बात हुई है सिर्फ, जिसकी ये साजिश इन्होंने रची है, ना कोई हमने चोरी की ना हम चोर हैं। मेरा लड़का
नहीं, चोरी का मामला किस लिए सामने आया, क्या वजह है, इसके बारे में थोड़ा बताएं।
चोरी चोरी का मामला जी अब पंद्रह दिन पहले तो ये बात हुई थी जो मैंने आपको बता दी है। इसके बाद अब मेरे पास फिर तीन, आज से तीसरे दिन तेरह तारीख को सुबह में फ़ोन जाता है जी खलील अहमद सन ऑफ हुसैन खां, भाई जुबैर कहाँ पे है? मैं कि जी मैं तो गुजरात पे हूँ। हाँ या फेंक दे मैंने के फ़ोन है। तो उसके बाद जब यहाँ पे घरवाली मेरी चली गई थी, उसके बाद फिर ये घर पे आए हैं। जब लड़का ने थोड़ा मुकाबला इनसे कर लिया, जब ये घर पे आए तो सारे के सारे मेरे इस घर में चढ़ गए, जिधर इधर ले लो आप, घर पे चढ़ गए हैं। तो जब घर पे मेरा साडू था, साडू ने बच्चों को बचाया, सारे बच्चे रोने लगे। ये जमील था, जमील का लड़का था, खलील का लड़का थे, दो दो लड़के आजम के थे, एक हाजी हासम का लड़का था आकिब जावेद, जो कि लल्लड़ में लेक्चरार लगा हुआ है पल्ला कॉलेज में। ये आया था यहाँ पे, फिर इनको बीच बचाव हो गया है, चले गए हैं जब इनकी पार ना पड़ी है। बाकी अपनी सी पूरी कोशिश करी है उन्होंने, हाथ उठाए हैं, बच्चों को गुथे हैं। उसके बाद फिर मेरे मैंने सोचा मैं क्या एप्लीकेशन दे दूँ, मैं क्या यार बस्ती में अच्छा नहीं है मैल फैलाना, जो हो गया होगा छोड़ो उसको, पढ़ने दो। उसके पंद्रह दिन बाद इन्होंने ये फिर षड्यंत्र रचाया जी हमारे घर में चोरी हो गई। मेरे पास खलील का फ़ोन गया, भाई जुबैर कहाँ पे है? तो मैं कि जी मैं गुजरात में हूँ, बताओ आप हुक्म करो। बोलो कि जमील भाई के घर पे चोरी होगी और सारा गांव वहाँ पहुँच गया है, सारा गांव पहुँचने पे तेरे घर से वहाँ कोई ना गया। मन कि यार हमारा आपका झगड़ा हुआ पड़ा, हो सके उन्हें पता ना हो, मैं कॉल करता हूँ अभी घर पे। फिर घर से मैंने अपने इस भाई को भेजा साकिर को, मेरे पिताजी गए हैं वहाँ पे, तो वहाँ देखा है भाई क्या क्या चोरी हुआ है। जी एक बैटरा चुर गया, एक दलिया का हांडा चुर गया, और हांडा चुरने के बाद कोई बच्चे की साइकिल उठ गई है, और पीछे से गेट से घुसे हैं और चार दीवारी से वापस जीना मेरा उठा के मेरे जीना लगा के उतरे हैं। तीन से चार घंटे मेरे घर में आदमी रहे हैं। आदमी रहने पे खल जमील को यह भी पता नहीं लगती है कि भाई तीन चार घंटे मेरे घर में चोर है, मैं सौ नंबर पे फ़ोन करूं या मैं अपने पड़ोसी भाई को करूं, गांव में करूं, तो पकड़ भी सकता था। इसके चलते माध्यम फिर इन्होंने ये मेरे पास दो हाजी अली और मुश्ताक भेजे हैं कि भाई उनसे उनको बुला के ला। मेरे पास फिर हाजी अली ने फ़ोन करा, भाई तुझे बुला रहे हैं। मैं हाजी जब मुझे चोर बना दिया तो मैं उनके घर पे नहीं जाऊंगा। मैं
नहीं, आपका लड़का इससे पहले भी कोई इस तरीके की वारदात को अंजाम देता था जिस तरीके का आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहा है?
कोई नहीं दे सका। मेरे लड़के को टोटल एक महीना इधर में नहीं हुआ है आए हुए। मेरे लड़का ने तो सीएससी की दुकान कर रखी है अपनी ऑथराइज से लेके, उस पर जाता रहता है सिर्फ। ये मामला इन्होंने फिर ये दोबारा ये चोरी चारी का फंडा रचा है।
अच्छा, जो आपके पर ये आरोप लगा रहे हैं ये बेबुनियाद हैं, सरासर गलत हैं।
बेबुनियाद है जी, बेबुनियाद। पूरे गांव को पता है, हर आदमी को पता है, इनके घर में कोई चोरी नहीं हुई, कुछ भी नहीं थी जी।
आपसे पहले कोई आपसी रंजिश आप लोगों की थी?
सिर्फ एक लड़का की रास्ते वाली रंजिश थी और मेरी कोई रंजिश नहीं। सबसे दुआ सलाम है, सबसे मैं बोलता चलता हूँ, मेरी सब हर परिवार से बात होती है।
देखिए, हमने जानने की कोशिश की कि पूरा मामला क्या है, गांव के लोगों से भी बातचीत करेंगे कि आखिर इसमें कितनी सच्चाई है। सर, किस तरीके से देख रहे हैं, आपने दोनों पक्षों की बात सुनी होगी, किसकी गलती है और क्या है पूरा मामला? जो आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं कि जो लड़का है वो इन्होंने चोरी की वारदात को अंजाम दिया, इसमें कितनी सच्चाई मानते हैं आप?
देखो जी, इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है, क्योंकि हमारा गांव में ये लड़का रहता ही नहीं है। पहली बात यह कि इस लड़के को आए यहाँ महीना ही हुआ है। इनका जो रंजिश चल रही है वो इस वजह से रंजिश चल रही है कि आते हैं जाते हैं उस रास्ते से, इसने गाड़ी थोड़ी तेज़ निकाल दी, फिर भी इसकी मम्मी ने उनसे गलती की माफ़ी मांग ली, वो इसको महसूस कर गए। बात यह है जी, सारा षड्यंत्र कुछ भी नहीं,
तो घर पे जो चढ़ाई की है वो कि इनके घर पे जो चढ़ाई की उन लोगों ने, तो कि क्या वजह है, मतलब यही वजह बताई जा रही है उसके बारे में भी,
यही वजह है जी। इनका पूरा परिवार भी है, इसका लड़के का दादा भी यहाँ मौजूद था उस टाइम, मैं उस टाइम था नहीं यहाँ पे, तो उसके लड़के का दादा है, इन्होंने सबको अलग अलग किया है और ये सारे के सारे गेट के अंदर घुस गए। हाँ जी,
तो मारपीट भी की उसके बाद में।
इन्होंने मारपीट धक्का मुक्की हुई है, बीच बिचाव हो गया है इनका। इनको ज़्यादा इनके दादा को पता था, मैं इस टाइम यहाँ था नहीं जी।
जी देखिए, इन लोगों से भी बातचीत करेंगे जो कि मौका वारदात पे मौजूद थे, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि बता रहे हैं आप लोग उस वक्त चश्मदीद गवाह थे, क्या है पूरी सच्चाई?
जी। अच्छा ये थी जी, हम यहाँ बैठे थे, हमारे पास मेहमान आए थे, वो इधर से चार दस आदमी लेके और बांस, लंबा बांस होता है ना, लंबा बांस लाठी, वो यहाँ लेकर आया था। मैंने बच्चों से कही, भाई कोई तुम्हें की सरसों उजाड़ी आए, कोई नुकसान करी आए, बेटा क्या करा तुमने? नो पापा हमने तो कुछ नहीं किया। मैंने भाई तू किस लिए लाठी लेकर आया? तेरी बहन, तू बहन चो नीचा बैठ, तू भी नीचा बैठ चो। दो लाठी मेरे को चलाई उनने फिर, और फिर जी ने मैं सीधा घर को चढ़ गए ऊपर लड़के को हाथ डालने के लिए।
सिर्फ यही वजह थी कि ये लड़का वहां से गाड़ी निकाल के ला रहा था उसके ऊपर।
यही वजह, बस सिर्फ वही वजह थी, वही वजह थी और कोई वजह नहीं थी, कोई रंजिश नहीं थी आज तक भी ना हमारी रंजिश उसकी।
गेट का पड़ने वाला है तो
नहीं, जो जो मीडिया में जो खबरें चल रही हैं, जो उन लोगों ने अपने बयान दिए हैं, उनमें कितनी सच्चाई मानते हैं आप?
उनमें मैं बिल्कुल भी सच्चाई नहीं मान सकता, क्योंकि उनमें इन्होंने जो सच्चाई दिखाई है, पहले तो इन्होंने कहा है कि हमारा गांव अमन और चैन का गांव है, हमारे गांव की आज तक कोई एफआईआर ही दर्ज नहीं हुई है। मैं कहता हूं कि हमारे गांव में आज तक कोई अमन और चैन का गांव नहीं है, क्योंकि हमारे गांव में जितने भी झगड़ा हुआ है उस दिन से आज तक इन लोगों ने ही झगड़ा किया है सबने मिल करके, सारी एफआईआर दर्ज है। फिर उन्होंने कहा कि हमारे गांव में आज तक कोई पंचायत इलेक्शन ही नहीं हुआ। आप हालात देखिए, एक बार कैमरा घुमाइए, उधर से लेकर के इधर तक कहीं भी हमारे गांव में कोई काम नहीं हुआ था। पंचायत इलेक्शन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि चौधरी खुर्शीद अहमद का गांव है, इसलिए नहीं हुआ, क्योंकि हमारा गांव कोई इलेक्शन के कोई रुचि नहीं लेता और वो ही रहेंगे, आज तक हैं और रहेंगे। बस ये बात है जी। इसमें कोई, ये लड़का तो पढ़ता है, यासीन में डिग्री कॉलेज नूह में पढ़ता है, सीएससी की दुकान रायपुर में कर रखी है। इनका जो रंजिश चल रही थी यही लड़ाई झगड़े की रंजिश और कोई रंजिश नहीं है।
जी देखिए, इन लोगों का कहना है कि जो लगातार आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं वो सरासर गलत है और बेबुनियाद हैं।
नाक की लड़ाई है।
और ये नाक की लड़ाई बता रहे हैं कि यहाँ से कोई रास्ते से उनके घर के सामने से ये लड़का निकलता था, उसकी वजह से उनको नाराज़गी थी, उसके मद्देनज़र रखते हुए इन लोगों पर उन लोगों ने चढ़ाई की और इनके साथ मारपीट के, को अंजाम दिया गया। लाठी डंडों को लेकर के वो लोग इनके घर पे आए और पूरा मामला इन लोगों ने सारा बताया। और अब वक्तव्य में सारी बातें इन लोगों ने रखी कि जिस तरीके से उन लोगों ने मीडिया में जो खबरें चलाई जा रही हैं वो सरासर बेबुनियाद हैं, गलत हैं। इनका कहना है कि जो लड़का जिन पर चोरी का इल्ज़ाम ये लोग लगा रहे थे, ये पिछले काफ़ी सालों से बाहर रहता है, अपनी रिश्तेदारी में रहता है और सीएससी का काम करता है। इस तरीके का इन लोगों का कहना है। जो लोग बता रहे थे कि ये चोरी करता है, जी क्या कहना चाह रहे थे आप?
सर मैं ये कहना चाहता था कि यहाँ पर जब पुलिस आई थी तो हम पुलिस के साथ हम यहाँ से थाने पहुँचे। थाने में हमारी पुलिस वालों से बात हुई और जुबैर की हुई, बेटे इसने कहा जी मेरा बेटा कोई ऐसा नहीं है कि चोरी करता है। बशर्ते फिर जब हमारी बातचीत वहाँ हुई तो पुलिस वालों ने हमसे कहा कि हम पे फुटेज है, हम पे उस लड़के की फुटेज है, हम पे उस गाड़ी की फुटेज है, हम पे तो जो चार लड़के उसके साथ हैं उनके हम पे फुटेज है। पुलिस वालों से हमने फुटेज मांगी, पुलिस वालों ने फुटेज नहीं दिखाई, बोला कि अभी फुटेज धुंधली है। अच्छा, उन्होंने गाड़ी में जो बैठे उस लड़के की शक्ल तो दिख गई है, लेकिन फुटेज अब तक भी नहीं दिखी उनको। दूसरी बात, उनके घर के कैमरा लगा हुआ ऊपर, उनके घर में कैमरा लगा हुआ है जमील खान के और चौधरी आजम खान के घर में कैमरा जो बहुत दूर तक कैच करता है, तो कैमरे के अंदर आ जाता है बच्चा, तो कोई भी हो चाहे, लेकिन हमें अभी तक फुटेज नहीं दिखाई। अगर फुटेज में हमारा लड़का है तो वेरी गुड, हम चोर मान लेंगे। हम यही पुलिस से भी कहना चाहते हैं, पुलिस बार बार दावा करती है।
जी देखिए, इन लोगों का कहना है कि जो वहाँ पर उनके घर के सामने फुटेज लग रही है और उन्होंने जो चोरी का इल्ज़ाम इन लोगों पर लगाया है, ये कहते हैं कि अगर हमारे लड़के ने किसी चोरी की वारदात को अंजाम दिया है तो उसकी फुटेज होनी चाहिए। और जब इन लोगों ने उनसे बातचीत करने की कोशिश की कि उसकी फुटेज दिखाई है तो उन्होंने सरासर इनकार कर दिया। ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है कि जब जिस लड़के ने किसी चोरी को वारदात को अंजाम नहीं दिया, सिर्फ वजह दूसरी बताई जा रही है, उसको दूसरे नाम से पेश किया जा रहा है। कहीं ना कहीं इन लोगों को एक साजिश के तहत, एक षड्यंत्र के तहत इन लोगों को फंसाया जा रहा है, जो कि सरासर गलत है। पुलिस के साथ मिलकर के इस मामले को अंजाम दिया जा रहा है। सिर्फ शासन प्रशासन से यही गुहार है कि इस पीड़ित परिवार को न्याय दिया जाए और इस पीड़ित परिवार की बात को सुना जाए। जिस जो इन पर लगातार अत्याचार हो रहे हैं उनको पूरे तरीके से उन पर लगाम लगानी चाहिए। मैं आपको लगातार DTV News के माध्यम से दिखाता रहूँगा। तब तक के लिए बने रहे मेरे साथ।